बिल्कुल रोमाना में समाजवादी पार्टी के लोगों से इसका जवाब लूगा कि उनके राश्ट्री अद्दक्ष का मामला है योगी आधित तनाथ चुनाओ मैदान में उतरने जा रहे हैं क्या लगता है अखले शैदों को चुनाओ नहीं लगता चाहिए निश्य तोर प जब उत्तरप्रदेश की जंता ने चहरा बना दिया मुखमंत्री का तो दबाव योगी आधित नाथ पर आ गया कि उनको चुनाओ लड़ना पड़ा है अभी तो उनका एक साल से यादा का कारिकार MLC पत्का खाली पड़ा है और उनको चुनाओ में जाना पड़ा इसका मतल रहा है इतने दिनका कुसासन रहा है उसकी जवाबने ही कौन करेगा अगर योगी जी चुनाओ नहीं लड़ते तो कम से कम उनको जवाब दे ही उनकी तहे होगी लगता है खिले शदक चुनाओ ब्याना चीए जी जी बिलकुल आना चीए लेकिन या तो डर हो तो फिर ना आए और नहीं डर है तो फिर सामने आके जो है संगर्ष करना चाहिए लड़ना चाहिए बिलकुल उनको कह रहे हैं डिलीवर करने में पूरी तरीके से फेल है आप मुख्यमंत्री जब आदितिनाज जी बने वो चुनाओ नहीं लड़े थे मुख्यमंत्री भाजपा ने बना दिया लेकिन उनकी डिलिवरीज पता चलता है कि गोरकपुर में लोकसभा हार गए और दूसरे चुनाओ हार गए जनता भाजपा को चुनाओ हराने जारे क्योंकि पता है यदि महंगाई घटानी है तो भाजपा को हराना पड़ेगा यह समाजवादी पार्टी का इंटर्नल मेंटर है आना चाहिए यह ना आना चाहिए लेकिन यहाँ पर डिबेट यह होनी चाहिए कि बिरुजगारी कितनी है और किस तरह यहाँ गुंडा गर्दी हो रही है बिरुजगारी और मैला शक्तिकरण की जिस हिसाब से कांग्रेस यह मुद्दों की बात कर रहे हैं कुछलों के कहना निश्चत रूप से जब उत्रप्रदेश के मुक्रमंत्री चुनाओं मैदान में आई हुए तो अखलेश यदों को भी आना चाहिए एबीपी नीउज आपको रखे आगे